स्वागत है ब्रेक के बाद। योगी सरकार में यूपी की शिक्षा प्रणाली कितनी बदली, यूपी की शिक्षा व्यवस्था में किस तरह के बदलाव आए हैं, प्रेरणा ऐप पर शिक्षक दो धड़ों में क्यों बटे हुए हैं, शिक्षक भर्ती के सफल अभ्यर्थियों की बीएसए दफ्तर पर तैनाती की गई है, अभी तक विद्यालयों में ज्वाइनिंग नहीं मिल पाई है और शिक्षा मित्रों पर सरकार का क्या रुख है, इन सभी मामलों पर यूपी के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी से खास बात की हमारे संवाददाता वैष्णव विशाल त्रिपाठी।
uttar pradesh के बेसिक शिक्षा विभाग में काफी रेवोल्यूशनरी चेंजेस बीच में सामने आए हैं। इन चेंजेस के पीछे अगर किसी का हाथ है तो uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और यहाँ के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी जी का। आइए करते हैं इनसे कुछ खास बात। मंत्री जी, आपका LIVE TODAY पे स्वागत है।
धन्यवाद।
मेरे आपसे सबसे पहला सवाल है कि uttar pradesh में आपने प्रेरणा ऐप को लागू करने के लिए प्रतिबद्धता दिखाई है, लेकिन ये देखने में आ रहा है कि काफी शिक्षक इसके खिलाफ भी हैं और बहुत उनके अंदर उहापोह की स्थिति है।
नहीं, ज़्यादातर शिक्षक देखिए जो हमारे पास इस समय शिक्षक आ रहे हैं बहुत ही उच्च शिक्षित हैं, योग्य हैं, M B A, M C A, P H D, M S C, M A, वो स्कूल आ रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, नए नए प्रयोग कर रहे हैं, खुद वो टीचिंग लर्निंग मटेरियल तैयार कर रहे हैं। कई हमारे शिक्षक तो ऐसे हैं, उन्होंने अपने वेतन से स्कूलों में फर्नीचर की व्यवस्था कर दी, कंप्यूटर ले आए, प्रोजेक्टर लगा दिया, बच्चों के लिए लाइब्रेरी बना दी। तो इसलिए ज़्यादातर शिक्षक इसके पक्ष में हैं, क्योंकि उस ऐप से कई तरह की सुविधाएं हैं। जो सूचनाएं उनको कागज़ पर भेजनी पड़ती थी विभाग को, जिसमें कई मीटिंग्स में उनको जाना पड़ता था, दौड़ना पड़ता था, समय लगता था, वो उस ऐप के जरिए वो ऑनलाइन भेज सकते हैं। शिक्षकों की एक बड़ी शिकायत रहती थी कि उनकी छुट्टियों की एप्लीकेशन पर अधिकारी समय से निर्णय नहीं लेते। अब वो ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, अधिकारियों को तुरंत उस पर निर्णय लेना है, नहीं तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी।
अभी पिछले दिनों शिक्षकों की नियुक्ति हुई, लेकिन ये देखने में आया कि शिक्षकों को बीएसए कार्यालय पर ही ज्वाइनिंग दे दी गई है, लेकिन कई जिलों में उन्हें विद्यालयों में भी पोस्टिंग नहीं मिल पाई है।
नहीं, उसके पीछे कारण यह है कि देखिए, हमारी पहली प्राथमिकता ये थी कि जो अभ्यर्थी थे ये बहुत ही परेशान थे, लंबा खिंचा था मामला न्यायालय के कारण। जब नियुक्ति हुई तो नियुक्ति के बाद स्कूल अलॉटमेंट की प्रक्रिया में थोड़ा समय लगता है, किन स्कूलों में शिक्षकों को भेजा जाए, उसको लेकर के हम एक व्यवस्थित एक योजना बना रहे हैं, एक नीति बना रहे हैं, ताकि हमेशा के लिए तय रहे कि जब भी शिक्षकों की नियुक्ति होगी या जब भी एक जनपद से दूसरे जनपद में स्थानांतरण होगा तो उनको स्कूल अलॉटमेंट कैसे होगा, ताकि जो आरोप लगते थे कि बेसिक शिक्षा विभाग के कार्यालय में मनमानी होती, कोई कहता था कि साहब हमको यहाँ भेजने के बजाय वहाँ भेज दिए, इस आधार पर भेज दिए, उस आधार पर भेज दिए, इस तरह के भेदभाव का, भ्रष्टाचार का जो आरोप लगता था वो उसकी कोई संभावना ना रहे। इसके लिए उसका एक प्रारूप बना रहे हैं, वो जल्दी ही वो दिशा निर्देश जारी हो जाएंगे और सबको उनके स्कूल का अलॉटमेंट हो जाएगा।
जी, दूसरा मेरा प्रश्न ये था कि अभी आपने देखा अंतर्जनपदीय आपने तबादले किए, लेकिन अभी बहुत सारे शिक्षक रिलीव नहीं हो पाए हैं।
नहीं, वो वो भी यहीं से जुड़ा हुआ मामला है। यहाँ से रिलीव होकर उस जिले में जाएंगे तो फिर उस जिले के किस स्कूल में जाएंगे, तो हम उसकी प्राथमिकता तय कर रहे हैं। अभी तक कई तरह के विभाजन थे उसमें, हार्ड ब्लॉक, सॉफ्ट ब्लॉक, लेकिन हम अब सारे विभाजन को ख़त्म करने वाले हैं। इसलिए केवल एक प्राथमिकता होगी, सबसे पहले उस स्कूल को शिक्षक देंगे जहां स्थायी शिक्षक एक भी नहीं होगा, केवल शिक्षा मित्र या अनुदेशक के भरोसे चल रहा होगा।
मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि शिक्षा मित्रों की स्थिति बहुत दयनीय है। पिछली सरकार ने उनका काफ़ी मानदेय बढ़ा दिया था, फिर वो कम हो गया, और कम से कम इनके ऊपर कुछ सरकार ध्यान देगी या इनका कुछ मानदेय बढ़ाया जाएगा?
देखिए, बहुत ही संवेदनशील मामला है, लेकिन इसमें मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, पिछली सरकार ने, समाजवादी पार्टी की सरकार ने शिक्षा मित्रों के साथ बहुत ही क्रूर मजाक किया था। इनको कह दिया कि आपको विनियमित कर दिया और परमानेंट टीचर्स के बराबर सैलरी देना शुरू कर दिया, लेकिन किसी नियम परिनियम में कोई परिवर्तन नहीं किया। और आपकी जानकारी के लिए मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि uttar pradesh की योगी सरकार ने उनका विनियमितीकरण निरस्त नहीं किया था। अभ्यर्थी कुछ जो नए, जो उनको लगता था कि हमको अवसर नहीं मिलेगा नए लोगों को, वो कोर्ट गए थे और माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के कारण इनको रिवर्ट बैक होना पड़ा था। और जब ये बैक हुए, अपने मूल पद पर वापस आए, तो इनको साढ़े तीन हजार रुपये प्रति माह वेतन मिलता था। लेकिन हमारे माननीय मुख्यमंत्री और हमारी सरकार, योगी सरकार ने बहुत ही संवेदनशील निर्णय लेते हुए कि साढ़े तीन हजार में इनका काम कैसे चलेगा, तुरंत लगभग तीन गुना बढ़ाकर इनको दस हजार रुपये का मानदेय देना शुरू किया। बहुत सारी सुविधाएं, चाहे वो आकस्मिक अवकाश को लेकर के हों, चाहे सामूहिक बीमा, अन्य चीज़ों को लेकर स्थायी शिक्षकों को मिलने वाली कई सुविधाएं भी अब हम अपने शिक्षा मित्रों को भी देने लगे हैं। तो इस सरकार ने हमेशा उनके प्रति बहुत ही संवेदनशील होकर के सहानुभूतिपूर्वक निर्णय लिया है।
तो ये थे हमारे साथ बेसिक शिक्षा मंत्री satish चंद्र द्विवेदी जी, जिन्होंने साफ-साफ बताया कि शिक्षा मित्रों के साथ सरकार किसी प्रकार का कोई अन्याय नहीं कर रही है। इनको पूरी तरह से उसी तरह की सुविधाएं देने का प्रयास किया जा रहा है जो कि एक नियमित शिक्षक को दिया जाता है। जहां तक रही बात मानदेय की, तो उनको दस हजार रुपया भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कर दिया है। कैमरा पर्सन अखिलेश के साथ वैष्णव विशाल त्रिपाठी, LIVE TODAY.
पाएं हर खबर सबसे पहले सिर्फ LIVE TODAY पर। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।